रायगढ़ जिले के धरमजयगढ़ से एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां चुनाव ड्यूटी में जा रहे जवानों से भरी बस अनियंत्रित होकर पेड़ से जा टकराई। इस हादसे में लगभग एक दर्जन जवानों को चोटें आई है, जिन्हें उपचार के लिए धरमजयगढ़ के सिविल अस्पताल में लाया गया है, जहां उनका उपचार जारी है। घटना चालहा मंदिर के पास नीचे स्थित घाट पर हुई है। बताया जा रहा है कि जवानों से भरी बस का ब्रेक फेल हो गया, जिससे बस अनियंत्रित होकर पेड़ से जा टकराई।